अठारा साल से मतलब अपने पती को कमा कर खिलाया है और अब जब खुद जरूरत है तो सोड के बाद गया उसकी बाण के रवा है रातों चिलाना और पागलों ज़सी हरकत करना आखों से अंदी है पुछ दिखनी पाता है उरे लेट ने कर दे उरे मिन राख गे रखी है शार रात सोब को निकल खुदा के कोड़ खुला दे भाल हमाने हिसार के क्राण्टीनगर में मौनार्कर फिलाल हम हिसार के क्रांटीनगर के मोजुद है और आज हमें इह पर्ला घख जा ते घु लग बगबग इनकी उम्र 50-55 साल की है और बताया जा रहा है कलोनी वासी के द्वारा ही कि इनके जो पती हैं वो दो महीने पहले इनको यहां पर छोड़ कर चले गए हैं और इनको दिखाई नहीं देता है ना ही यह कुद कोई काम कर पाती है अब पहले ही अपने पती के साथ रहती हैं अभी जिनों ने कलोनी वासी ने हमें बुलाएं इनसे ही बात कर लेते हैं नमस्कार सर क्या नाम है मेरा नाम दिपक बूर्ट है करांति नगर से प्रदानू तो यह मामला बहुत काफी दो डाइब मिने से जो यह महीला है यह आखोसे अंदी है लाचार है वही खाट में खाटे पड़े रहे हैं इसको दो डाइब मेने से खाना बना दे रहे हैं इसका हजबन दो मिने से छोड़ कर चला गया है अजबन उसका अपनी सिश्टर कर सूरे ने गरे में रह रहा है अब जिंदल मोटन स्कूल के अंदर वह स्पाइक रमचारी है अभी और वजीर नाम ह उसका हम चाहते हैं कि या तो उसका अजबन इसका लेकर जाए यहां से ताकि इसको भी उचार मिल से कि अच्छी जीवन से लिए हो सकी या फिर इसको कानून कारवाई करके उसका पुला के यहां को विर्दास नाम में छोड़े हम यहीं चाहते हैं क्योंकि बहुत बुरा हल है क्या समस्या रही है समस्या तो बहुत बेकार है इसका जिन्दगी बहुत खराब है दो मेने से और खाना कर्चा मैं देती हूँ इसके रहने का भी अपना कमरे में रहता है और खाना मैं देती हूँ बद दो दिन हो गया नहीं थी हूँ खुद का मैं बिमार हूँ गया ने पती के लिए पती के घर पगई थी पती तो पाय कों तो पती इन तो पंजाब मत ले थे तो के तस दिन के बाए पहला अब फेर डेड़ मिनना के सनो गोड़े रंदन है सबता दुखी जादा मैं हूँ मेरा लगा पडोस उरे लेट निकर दे उरे मन राख गे राखी है सारी र तो ना बनादा जो नोकरी कर ला गए जिंदल बोडर में के वो बना कुन वी रहा है सकूल में कर रहा है 18-19000 खाले लाग रहा है कदे घरा द्दू संक्या आधे हैं दिखिया लाता है। है। हीग आधे हैं। तो सतिसि हैं तो. पहले बटन देनी थी 18 साल से मतलब अपने पती को कमाकर खिलाया है और अब जब खुद जरूरत है तो शोड के बाद गया उसकी बान का रवा है सुर्या नगर में रवा है बबली नाम उसका जिज्जा का तो आप सुन सकते हैं पूरा मामला करांती नगर का ये मामला है और ये जो ओरत है 55 साल की इनकी उमर है 18 साल से इन्होंने अपने पती को कमा कर खिलाया है और जब आज इनको जरूरत है तो दो धाई महीने हो गए इनकों से दिखता नहीं है ना ये कुछ कर पाती है रात को चलाती है अकेले रहती है घर भी आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी बना हुआ नही परेशान है पती से बातचीत करी है वो मिलता नहीं है उसकी बैन मिलती है तो बोलती है कि तुम इसे छोड़ दो कहीं पर भी तो इस तरीके के हालात यहां पर हो रखे हैं फिलाल काफी जादा परेशान है अपर उसी भी काफी जादा परेशान है सर आगे क्या करवाई करने कानून चानुन करेंगे कोन्टक्त करेंगे आपनी बीवी को छोड़के जाता है मैं सरकार से द्रकास करता हूं कि इस सकते सकते कानून बनाया जाए कि किसी माता या कि पर दोड़ाइब करेंगे जो पड़ोसी हैं के वह कानूनी कारवाई करेंगे और पोलिस को दर्खास देंगे ताकि वो इनके पती से और या फिर जो पती की बैहन है उनसे बातचीत कर सके और इनका अच्छे से इलाज हो सके और इनकी भी देख बाल करने के लिए कोई हो नही तो अगर वो नहीं मानते हैं तो क्या पता है ने वरिदाश्रम भी छोड़ कर आए तो इस वीडियो को आप जादर से जादर शेयर करिए चुड़े रही है धारनी उजर्याना के साथ अपना सामान MRP पर नहीं डिसकाउंट पर लो और हिसार में डिसकाउंट कहा मिल रहा है ये जानो सेल्ट्रेंडिंग डाट कॉम पर विजिट सेल्ट्रेंडिंग डाट कॉम पहले कंपेर करो फिर शाप करो